नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। सूबे के मुखिया यानी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को यूँ ही सुशासन बाबू नहीं कहा जाता है। नीतीश कुमार भ्रष्टाचार और भ्रष्टाचारियों को तनिक भी बर्दाश्त नहीं करते हैं। किसी भी विभाग के अगर अधिकारी भी भ्रष्टाचारी हुए तो उनके ऊपर तुरंत नीतीश कुमार शिकंजा कसते नजर आते हैं। अब ऐसे में उनके संगत में रहने के बाद Vijay Sinha भी कुछ वैसे ढंग में ढलते नजर आ रहे हैं। उन्होंने अभी जो है बड़ा बयान दिया है। Vijay Sinha का कहना है कि दागी अधिकारियों को छोड़ा नहीं जाएगा, उनके खिलाफ त्वरित कार्रवाई की जाएगी। तो देखिए, bihar में नीतीश कुमार नौवीं बार मुख्यमंत्री बनते हैं। सत्रह साल से जो है मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का शासनकाल चल रहा है। नीतीश कुमार को सुशासन बाबू कहा जाता है। कहा जाता है कि नीतीश कुमार अपने खिलाफ अपने अपने भी विभाग के या कहीं और के भी अगर जो है अधिकारी, विभागीय अधिकारी जो है वो अगर भ्रष्टाचारी होते हैं तो उनके खिलाफ तुरंत एक्शन लेते रहते हैं। अब ऐसे में Vijay Sinha ने भी बड़ा बयान दे दिया है कि नई एनडीए सरकार में दोनों नए Deputy CM samrat choudhary और Vijay Sinha एक्शन में आ गए हैं और एक के बाद एक अपने विभागों को लेकर सख्त आदेश जारी कर रहे हैं। फिर चाहे वो पूर्व Deputy CM tejshwi yadav का स्वास्थ्य विभाग हो या फिर श्रम संसाधन विभाग। नीतीश सरकार ने तेजस्वी समेत rjd कोटे के कई पूर्व मंत्रियों के कार्यों और फैसलों की समीक्षा करने का ऐलान दिया है। तो वहीं उप मुख्यमंत्री Vijay Sinha ने भी अपने श्रम संसाधन विभाग में टेंडर के आड़ में हुई धांधली और दागी अफसरों की तैनाती को लेकर सख्ती दिखाते हुए नया फरमान जारी किया। Vijay Sinha ने कहा है कि संसाधन विभाग में समीक्षा और शिकायतों को के देखते हुए ये आदेश दिया है कि विभाग में दागी अफसरों को डबल प्रभार न दिया जाए और अतिरिक्त प्रभार से हटाए जाए। हमारे पास फील्ड में आदमी नहीं है, सभी अब patna मुख्यालय में बैठने की कोशिश करते रहते हैं और फिर हेड ऑफिस से अराजकता और अनियमितता फैलते हैं। इतना ही नहीं, ऐसे अधिकारियों को हटाने के भी निर्देश दिए गए हैं। Vijay Sinha ने कहा है कि टूल्स और मशीनरी की खरीदारी में भी घपला हुआ है। जब हम थे तब ई टेंडर की बात करते थे, लेकिन विभाग में पाँच रुपए का सामान पच्चीस रुपए में खरीद खरीदा गया है, जिसकी कई शिकायतों में मिली है। विभाग में बड़ी धांधली झलक रही है। ऐसे लोगों के खिलाफ उच्च स्तरीय जांच कराकर कार्रवाई की जाएगी। आपको बता दें कि Deputy CM Vijay Sinha के पास कृषि, पथ निर्माण, राजस्व एवं भूमि सुधार, गन्ना उद्योग, खान एवं भूतत्व, श्रम संसाधन, कला संस्कृति एवं युवा लघु जल संसाधन, लोक स्वास्थ्य अभियंत्रण समेत नौ विभागों का प्रभार है। तो देखिए, bihar के दोनों Deputy CM यानी samrat choudhary साथ ही साथ Vijay Sinha, दोनों के पास नौ नौ विभाग है। अब ऐसे में नीतीश कुमार के साथ साथ उनके संगत में आने के बाद ये दोनों उप मुख्यमंत्री जो है वो एक्शन मोड में नजर आ रहे हैं अपने विभागों को लेकर के और लगातार एक्शन ही जो है वो करते नजर आ रहे हैं। अब ऐसे में vijay kumar sinha ने भी बड़ा आदेश और बड़ा निर्देश जारी किया। उन्होंने कहा है कि उनके विभाग यानी श्रम संसाधन विभाग में टेंडर पास करने वाले, ई टेंडर पास करने वाले तमाम जितने भी भ्रष्ट अधिकारी हैं उनके ऊपर कार्रवाई की जाएगी और अगर कोई भी अधिकारी भ्रष्ट में संलिप्त पाए जाते हैं तो उन्हें तुरंत ही बर्खास्त भी कर दिया जाएगा। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। आप देखते रहिए News4Nation।